नमस्कार, मैं Raushan स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट से लिंक है या नहीं, और लिंक है तो किस किस अकाउंट से लिंक है, इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल में लिखना है U I D A I, उसके बाद आपको सर्च करना है। उसके बाद सबसे ऊपर में आपको U I D A I दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसका डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है और आधार सर्विस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको फिर से नीचे आना है और आधार लिंकिंग स्टेटस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे डालना है। तो मैं अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद आपको नीचे दिख रहे हैं कैप्चा को यहाँ पे डाल देना है। तो मैं कैप्चा भी डाल देता हूँ। कैप्चा डालने के बाद सेंड ओटीपी के बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो आपके रजिस्टर नंबर पे एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे डाल के सबमिट कर देना है। तो मैं ओटीपी डाल देता हूँ। उसके बाद सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट कीजिएगा तो आपका लिंकिंग स्टेटस दिखाई देगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है your Aadhaar is not linked with a bank. तो इसका मतलब हुआ कि आपका जो आधार कार्ड है बैंक से लिंक नहीं है। अगर ये लिंक रहता तो यहाँ पे आपको बैंक का नाम और किस डेट को लिंक हुआ है वो दिखाई देता। तो फिलहाल ये जो आधार कार्ड है किसी भी बैंक से लिंक नहीं है। इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं कि आपका आधार कार्ड है आपके बैंक से लिंक है या नहीं।